आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, question is, इस क्वेश्चन में बेसिकली हमें स्टेटमेंट में कुछ रिलेशंस गिवन है। इस स्टेटमेंट के बेसिस पे हमें ये बताना है कि कंक्लूजन करेक्ट है कि नहीं। तो देखते हैं हमें यहाँ पे क्या गिवन है, that is S is greater than A, S is greater than A, A is equals to N, N is greater than equals to D। ठीक है, नेक्स्ट हमें क्या गिवन है relation, that is A is greater than equals to L, L is greater than E। Next हमें गिवन है that is M, L is greater than equals to M and D is greater than equals to L। ठीक है, तो ये रिलेशंस हमें गिवन है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इन्हें कनेक्ट करके इनसे एक स्टेटमेंट बिल्ड करेंगे। जैसे कैसे कनेक्ट करेंगे हम, जैसे यहाँ पर हमारे पास लास्ट में क्या गिवन है, डी, यहाँ पर क्या लास्ट में डी है, तो इन दोनों को हम कनेक्ट कर सकते हैं, तो इन दोनों को हम कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, S is greater than A, A is equals to N, N is greater than equals to D, D is greater than equals to L, L is greater than equals to M। जिस साइड साइन हमारा ओपन है हमें उसी साइड ओपन रखना है। ठीक है, अब यहाँ पर हमें गिवन है ए, एल और ई, तो यहाँ पर हम क्या इनको कनेक्ट कर सकते हैं इससे, तो यहाँ पर हम इसको कनेक्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास लास्ट में एम और एस है, राइट। तो यानी इससे हम अभी कनेक्ट नहीं कर रहे, हम अपने कंक्लूजन के बेसिस पे अपना स्टेटमेंट बिल्ड कर लेंगे। ओके, सो पहला कंक्लूजन क्या है हमारे पास, that is S is greater than E। तो यहाँ पर हमको गिवन है S is greater than E, तो कैसे चेक करेंगे कि एस ई से बड़ा है या नहीं। तो यहाँ पर देखो साइन कौन सा है, यहाँ पर ये ग्रेटर का साइन है, तो ये जो साइन है इसको हम एक गेट की तरह अज्यूम करेंगे। जिस साइड ये ओपन है ये हो गया हमारा ओपन गेट, और जिस साइड ये बंद है वो हो गया हमारा क्लोज गेट। इसका क्या मतलब हुआ, अगर ये गेट है तो that means हमें ओपन गेट से क्लोज गेट की ओर जाना है, तो हमें एस से ई पे जाना है। तो अब हम ट्रैक करेंगे एस हमारा कहाँ पर है, तो इन्हीं में ही ट्रैक कर लेते हैं। तो एस हमारा यहाँ पर है, ई हमारा यहाँ पर है। ठीक है, सो बेसिकली इन इसमें हमारा एस लाई कर रहा है और इसमें हमारा ई लाई कर रहा है, तो इन दोनों में चेक करेंगे कि हमारे पास कनेक्टर क्या है, मतलब दोनों में कॉमन क्या है। ए यहाँ पर हम देख सकते हैं दोनों में कॉमन है, तो ए हमारा यहाँ पे कनेक्टर हो गया। तो यहाँ पर हमारा एस और ए का क्या रिलेशन है, that is S is greater than A। तो पहले यहाँ से हमने S is greater than A ले लिया।
अब यहाँ से हम ए के साथ का रिलेशन ले लेते हैं। तो यहाँ पे हमें गिवन है A is greater than equals to L and then L is greater than E तो यहाँ से हमारी ये स्टेटमेंट बिल्ड हो गई जो एस और से ई जा रही है। तो इसमें अब हम चेक करेंगे कि क्या हम एस से ई पे जा पा रहे हैं। तो ये जो जितने भी सिंबल्स हैं, ये सारे हमारे गेट की तरह काम करेंगे। हमें इसमें चेक करना है कि क्या हम एस से ई की ओर जा पा रहे हैं या नहीं। अगर जा सकते हैं तो ये कंक्लूजन करेक्ट है, नहीं तो गलत है। तो यहाँ पे गेट ओपन है तो एस से हम ए पे आ गए। यहाँ पर गेट क्या है? ओपन है तो ए से हम एल पे आ गए। यहाँ पे गेट क्या है? ओपन तो एल से हम ई पे आ गए। तो यानी एस से हम ई पे जा पा रहे हैं। तो यानी कि ये कंक्लूजन क्या है? करेक्ट है, ठीक है? सो, ये कंक्लूजन फ़र्स्ट कंक्लूजन हमारा करेक्ट है। इसी तरह से हम सेकंड को चेक करेंगे। अब इसमें हमें क्या चेक करना है? That is S is greater than L कि एस जो है वो एल से बड़ा है। अब किसकी साइड ओपन है? एस की साइड तो यहाँ से हमें बेसिकली एस से कहाँ जाना है? एल पे जाना है। करेक्ट है? तो एस से एल कनेक्ट करता हुआ ये स्टेटमेंट हमने बनाया था राइट तो यहाँ से हमें एस से कहाँ जाना है? एल पे जाना है। तो इसमें हम चेक कर लेते हैं। तो देखो एस से पहले हमें कहाँ जाना होगा? ए की ओर जाना होगा। तो ए पे जाने के लिए गेट क्या है? ओपन तो एस से हम ए पे आ गए। यहाँ पे क्या इक्वल्स टू इक्वल्स टू का मतलब गेट दोनों साइड ओपन है तो ए से हम एन पे आ गए। यहाँ पर गेट ओपन है तो एन से हम डी पे आ गए। गेट ओपन है तो डी से हम एल पे आ गए। तो यानी कि कंक्लूजन यानी एस से हम एल तक जा पा रहे हैं तो यानी कंक्लूजन करेक्ट है। तो यानी सेकंड भी हमारा करेक्ट है तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा हमारा? That is option A will be the right answer that is both first and second are true okay thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।